नमस्कार आप देख रहे हैं कापिडल टीवी उत्तर प्रदेश और मैं हूँ आपके साथ राशप्रीद कौर यूपी के कुशी नगर में कुछ मनबढ यूवक लवज जिहाद में सफल नहीं हुए तो सैनिक की बहन को चाकू के बल पे अगवाह कर लिया यह संसनी खेच वारदात कुशी नगर जनपत के राम कोला थाना शेत्र के मोती पाकडगाओं की है आरोप है कि मोती पाकडगाओं के ही अलप संख्यक समुदाय के यूवक धर्म परिवर्तन कराने के नियत से यूवती पर महीनों से डोरे डाल रहे थे क्या है पूरी खबर देखिये इस खास रिपोर्ट में यह संसनी खेच वारदात कुशी नगर जनपत के राम कोला थाना शेत्र के मोती पाकडगाओं की है आरोप है कि मोती पाकडगाओं के ही अलप संख्यक समुदाय के यूवक धर्म परिवर्तन करने की नियत से यूवती पर महीनों से डोरे डाल रहे थे जब बात नहीं बनी तो एक विशेश समुदाय के आधा दर्जन लोगों ने चाकू के बल पर उस समय अगभा कर लिया जब यूवती अपनी मा के साथ खेतों की ओर गई थी यूवती की मा के शोर मचाने पर गाउं के लोग मौके पर पहुँचे तब तक मनबढ यूवती को बोलेरो पर जबरदस्ती बठा कर भाग निकले रामकोला थाना की पुलीस ने लड़की के पिता की तहरीर पर F.I.R. दर्च कर लिया है पुलीस पाँच लोगों को हिरासत में लेकर पूच ताच कर रही है बताते हैं कि रामकोला थाना शेत्र के गाउं मोती पाकड निवासी एक दलित यूवती पर यूवकों की नजर महीनों से थी विशेश समुदाय से तालुकात रखने वाले यूवक लवजिहाद के जरिये यूवती का धर्म परिवर्तन करना चाहते थे हसीन सपने देख कर एक यूवक लगतार यूवती को अपनी जाल में फसाने की फिराक में था इस दलित यूवती का भाई सेना में है और इस समय सिक्किम में तैनात है इसके बावजूद भी दलित परिवार मनबढ यूवकों के रवईये को देख डर रहा था जब यूवक लव जिहाद में सफल नहीं हुआ तो करीब आधा दर्जन लोगों ने खतरनाक प्लान बना लिया यूवती की मा ने बताया कि वो अपनी 20 वर्ष्य पुत्री के साथ खेतों की ओर गई थी तभी एक बोलेरो पर सवार आधा दर्जन लोग आएं और मूदबा कर उसकी पुत्री को बोलेरो में लाद लिया पीड़ता की मा के मताबिक सभी लोग उसके गाओं के ही थे यूवती के छोटे भाई के मताबिक घटना को अंजाम देने वाले लोग चाकू लिये हुए थे पीड़ता की मा के चिल्लाने की अवास सुनकर ग्रामिड मौके पर पहुँचे तब तक मनबढ यूवती को लेकर जा चुके थे इस बाबत पुलीस का कहना है कि सूसंकत धाराओं में एफायार दर्च कर पात संदिक्तों को हिरासत में लेकर पूछताच की जा रही है चल्द ही यूवती बरामत कर ली जाएगी एक तरफ जहां राम कोला थाना शेद्र के गाउं मोती पाकर निवासी एक दलित यूवती पर यूवकों की नजर महीनों से थी वहीं विशेश समुदाय से तालुक रखने वाले यूवक लव जिहाद के जरिये यूवती का धर्म परिवर्तन कराना चाहते थे इस रिपोर्ट में फिलाल के लिए इतना ही बाकी खबरों के लिए देखते रहें कैपिनल टीवी उत्तर प्रदेश नमस्कार